गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं हूं Amit Tiwari और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel focus on physics. बच्चों, आज हम क्लास 12th के लिए Chapter 07 से रिलेटेड MCQ का Part 02 hindi medium में लेकर आए हुए हैं। तो चलिए शुरू किया जाए आज के objective Part 02 chapter 07 के क्लास को। क्वेश्चन नंबर 16, यदि एसी आपूर्ति की आवृत्ति बढ़ा दी जाती है तो परिपथ का प्रेरकीय प्रतिघात यानी कि प्रतिरोध का मान, हमारे ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए घटता है, ऑप्शन बी बढ़ता है, ऑप्शन सी अपरिवर्तित रहता है और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सोचिए बच्चों कि अगर एसी के फ्रीक्वेंसी को बढ़ा दिया जाए तो प्रतिघात या प्रतिरोध का मान पर क्या असर होगा, सोचिए। तब बच्चों इसके लिए हमारे ऑप्शन बी सही होंगे, बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17, प्रत्यावर्ती धारा के वर्ग माध्य मूल्य यानी कि आरएमएस मान एवं शिखर मान आई नॉट में संबंध होता है। हमारे ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए आई आरएमएस बराबर one by root two I naught, option B I RMS बराबर zero point seven zero seven I naught, option C A तथा बी दोनों और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसके लिए हमारे ऑप्शन सी सही होंगे, ए तथा बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, प्रत्यावर्ती धारा के प्रथम अर्धचक्र में औसत मान होगा। हमारे ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए आई एवरेज बराबर one by root two I naught, option B I average बराबर two by pi I naught, option C I average बराबर zero point six three seven I naught और ऑप्शन डी बी तथा सी दोनों। इसके लिए हमारे ऑप्शन डी सही होंगे, बी तथा सी दोनों।
क्वेश्चन नंबर 19, कोणीय आवृत्ति यानी कि ओमेगा मींस एंगुलर फ्रीक्वेंसी बराबर होता है। हमारे ऑप्शंस होंगे option A two pi into F, option B two pi by T, option C A तथा बी दोनों, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सोचिए बच्चों कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसका ऑप्शन सी सही होगा, ए तथा बी दोनों। टू पाई एफ और एफ के बदले में अगर वन बाई टी रख दिया जाए तो टू पाई बाई टी भी आ जाएगा, यानी कि ए और बी दोनों सही होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, अगर प्रत्यावर्ती धारा वाले परिपथ में सिर्फ प्रतिरोध लगे हुए हों तो इस परिपथ को कहा जाता है। हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए शुद्ध प्रतिरोधीय परिपथ, ऑप्शन बी शुद्ध प्रेरकीय परिपथ, ऑप्शन सी शुद्ध धारितीय परिपथ और ऑप्शन डी सामान्य परिपथ। सोचिए बच्चों, अगर किसी एसी सर्किट में सिर्फ रेसिस्टेंस जुड़े हुए हों तो उसे क्या कहेंगे। इसके लिए हमारे ऑप्शन ए सही होंगे, शुद्ध प्रतिरोधीय परिपथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, एल आर परिपथ में प्रेरकत्व यानी कि एल तथा प्रतिरोध आर जुड़े होते हैं। हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए समानांतर क्रम में, ऑप्शन बी श्रेणी क्रम में, ऑप्शन सी मिश्रित क्रम में और ऑप्शन डी किसी भी क्रम में। सोचिए बच्चों, इसके लिए हमारे ऑप्शन बी सही होंगे, श्रेणी क्रम में। अगर एल आर सर्किट हो, उसमें एल और आर दोनों अवेलेबल हो तो दोनों को हमेशा श्रेणी क्रम में यानी कि सीरीज में जोड़ा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, एलसीआर परिपथ का शक्ति गुणांक होता है।
हमारे ऑप्शंस हैं, option A cos phi is equal to R by Z, option B tan phi is equal to X L minus X C by R, option C A तथा बी दोनों, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सोचिए बच्चों कि शक्ति गुणांक एलसीआर के लिए यानी कि पावर फैक्टर बताने हैं, इसके लिए हमारे ऑप्शन सी सही होंगे, ए तथा बी दोनों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 23, एलसीआर परिपथ का क्यू गुणांक होता है। हमारे ऑप्शंस हैं, option A root under L by C, option B one by R root under L by C, option C one by R root under L by C और option D R root L by C. सोचना है आपको, इसके लिए ऑप्शन बी सही होगा, one by R root under L by C. Next question, question number 24। बच्चों 24 नंबर क्वेश्चन है कि वाटहीन धारा की औसत शक्ति होगी, एवरेज पावर बताने हैं वाटलेस करंट का। Option A 3 watt, option B 2 watt, option C 1 watt और ऑप्शन डी 0। सोचिए बच्चों एवरेज पावर कितना होगा। इसके लिए हमारे ऑप्शन डी सही होंगे, शून्य होगा। वाटलेस करंट का एवरेज पावर जीरो होता है यानी शून्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, यदि एल प्रेरकत्व, आर प्रतिरोध तथा सी संधारित्र की धारिता हो तो एल बाई आर एवं आरसी का विमीय सूत्र है। इसके लिए हमारे चार option, option A, option B, option C और ऑप्शन डी नीचे दिए गए हैं, जिसमें से आपको सही ऑप्शन सेलेक्ट करने हैं कि एल बाई आर और आरसी के लिए सही डायमेंशन कौन सा होगा।
बच्चों इसके लिए हमारे ऑप्शन डी सही होंगे, M zero L zero T और M zero L zero T, जो समय के विमीय सूत्र के बराबर होता है। Next question, question number 26, अगर प्रत्यावर्ती धारा में प्रेरकत्व एल और कोणीय आवृत्ति ओमेगा हो तो उसका प्रेरकीय प्रतिघात यानी कि इंडक्टिव रिएक्टेंस होगा। हमारे ऑप्शंस हैं option A omega by L, option B omega into L, option C one by omega into L और option D L by omega. सोचिए कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसके लिए हमारे ऑप्शन बी सही होंगे, ओमेगा इंटू एल। यहां ओमेगा कोणीय आवृत्ति होगा तथा एल को स्वप्रेरकत्व भी कहा जाता है। बढ़ते हैं next question, question number 27, प्रत्यावर्ती धारा के मूल माध्य वर्ग यानी कि आरएमएस तथा इनके शिखर मान आई नॉट का अनुपात होगा। हमारे ऑप्शंस हैं option A 2, option B root under two, option C one by root under two और option D one by two. सोचिए बच्चों कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। I R M S by I naught पता करने हैं, तो इसके लिए हमारे ऑप्शन बी सही होंगे, रूट अंडर टू। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 28, एल आर परिपथ के लिए शक्ति गुणांक होगा। पावर फैक्टर बताने हैं। Option A R plus omega into L, option B R by root under R square plus omega square L square, option C R by root under R square plus omega square L square और option D omega into L by R. सोचिए बच्चों, एल आर परिपथ के लिए शक्ति गुणांक के लिए कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन बी सही होंगे, R by root under R square plus omega square L square.
क्वेश्चन नंबर 29, यदि प्रत्यावर्ती धारा और विद्युत वाहक बल के बीच फाई कोण का कालांतर हो तो शक्ति गुणांक का मान होगा। हमारे ऑप्शंस हैं option A tan phi, option B cos square phi, option C sine phi और ऑप्शन डी कॉस फाई। सोचना है आपको कि कौन से ऑप्शन सही हो सकते हैं। सोचिए, इसके लिए हमारे ऑप्शन डी सही होंगे। शक्ति गुणांक का मान कॉस फाई के बराबर होगा। नेक्स्ट और आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, प्रतिबाधा यानी कि इंपिडेंस का एसआई मात्रक होता है। हमारे ऑप्शंस हैं option A ohm metre, option B ohm, option C ohm square और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। बच्चों इसके लिए हमारे ऑप्शन बी सही होंगे, ओम, जो प्रतिरोध का मात्रक भी होता है। तो रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए खुश रहिए, सुरक्षित रहिए और सबसे इंपॉर्टेंट पढ़ते रहिए। Thank you, thank you so much बाबू।